नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Uttar Pradesh में। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने Realme c31 के फ़ोन में Split Screen या डबल स्क्रीन सेटिंग कैसे करेंगे। दोस्तों सबसे पहले सेटिंग को ओपन करेंगे, नीचे आएंगे, कन्वेंशन टूल का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर देंगे। कन्वेंशन टूल के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं Split Screen का ऑप्शन है। अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो आप अपने फ़ोन के सेटिंग में डायरेक्ट सर्च करिए Split Screen, वहाँ पे ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और दूसरा तरीका भी मैं बता रहे दे रहा हूँ, अगर ये ऑप्शन नहीं है तो Split Screen कैसे ओपन करना है। सबसे पहले अगर है तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन को ऑन कर देंगे और थ्री फिंगर नीचे से ऊपर की तरफ एक साथ स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे Split Screen ओपन हो जाती है। यहाँ पे देख सकते हैं दो स्क्रीन हो जाती है, डबल स्क्रीन इसे कहते हैं। चलिए अगर आपके फ़ोन में ये सब ऑप्शन नहीं है तो दूसरा तरीका क्या है उसको भी मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं सबसे पहले आप लोग जो लेफ्ट साइड में बटन होती है नीचे की तरफ, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ से जो Split Screen ओपन कर सकते हैं। तो चलिए आप लोगों को क्लिक करके लाइव प्रूफ डेमो भी दिखा दे रहे हैं। यहाँ पे जैसे हम यहाँ पे लेफ्ट साइड में जो बटन है इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऊपर की तरफ कॉर्नर में देखा, यहाँ आप देख सकते हैं ऊपर में देख सकते हैं कॉर्नर में यहाँ पे आप लोगों को टू डॉट दिख रहा है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। Split Screen का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर देंगे, तुरंत आपके फ़ोन में Split Screen ओपन हो जाएगी। तो दोनों तरीके से आप लोग अपने फ़ोन में Split Screen ओपन कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।